Hello नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईपीएल की जो मैच है G T versus L C L S G की मैच के बारे में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मैच के डिटेल्स के बारे में, पिच रिपोर्ट के बारे में, दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन के बारे में, कुछ प्लेयर के स्टैट्स मैं आपको दिखाऊंगा जिससे कि आपको अपनी खुद की एक विनिंग टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। आखिर में ऑफकोर्स आपको मैं तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स भी दिखाऊंगा और आधे घंटे पहले जो लाइनअप्स आउट होने के बाद भी एक आपको टीम में टेलीग्राम पे दूंगा, तो मेरी डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक है टेलीग्राम की, वहाँ पे उसे जाके ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं मैच के डिटेल से। सबसे पहले इंडियन प्रीमियर लीग दो हज़ार बाईस यानी आईपीएल दो हज़ार बाईस का यह मैच है और ये मैच नंबर चार है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये दोनों टीमें आमने सामने जो होने वाली है वो इस बार फर्स्ट टाइम खेलने वाली टीमें हैं। दोनों की दोनों नई टीमें हैं दोस्तों, Gujarat Titans versus Lucknow Super Giants. एक के कप्तान है हार्दिक पांड्या तो एक के कप्तान है के एल राहुल। दोनों दोस्त आमने सामने आज होने वाले हैं। तो वेन्यू की अगर बात करें तो यहाँ पे वानखेड़े स्टेडियम मुंबई होगा। डेट और टाइमिंग की बात करें तो ऑफकोर्स आपको पता है आज ही होने वाला है, ट्वेंटी एट ऑफ मार्च को साढ़े सात बजे ये मैच होने वाला है। ऑफकोर्स नाइन्टी परसेंट लोग इसको लाइव देखना चाहते हैं तो ज़रूर देख सकते हैं। लाइव स्ट्रीमिंग आप स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क पर या फिर डिज्नी हॉटस्टार पर भी ये मैच लाइव चलने वाला है। अब बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट की। जो सबसे बढ़िया बात रहती है, मतलब सबसे इंपॉर्टेंट बात रहती है मैच की, जो रहता है पिच रिपोर्ट। तो पिच रिपोर्ट यहाँ पे कह रहा है कि काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पे मुश्किलें आने वाली, चैलेंजिंग पिच होने वाला बैटिंग वालों के लिए। जी हाँ दोस्तों, बैटिंग को चैलेंजिंग यहाँ पे रोल अदा करना पड़ेगा। गेम गेंद बॉल पर स्किड करके आने वाली है तो इससे शॉट लगाना थोड़ा मुश्किल होने वाला है, थोड़ा टाइमिंग में यहाँ पे गलती हो सकती है। तो टॉस भी यहाँ पे एक क्रूशियल रोल अदा करने वाला है। मुझे लगता है कि यहाँ पे एक ड्यू का भी एक रोल रहने वाला है। अगर रात को ड्यू आए तो यहाँ पे गेंदबाजी करना भी काफ़ी मुश्किल हो सकता है। तो इसीलिए मुझे लगता है जो भी टॉस जीतेगा ऑफकोर्स पहले गेंदबाजी का फैसला ले सकता है। चलिए बात कर लेते हैं दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन की। तो सबसे पहले जीटी यानी गुजरात टाइटंस की प्रोबेबल इलेवन की बात करें तो ये फर्स्ट मैचेस है दोनों की। तो यहाँ पे काफ़ी प्लेयर ऑस्ट्रेलिया के, इंग्लैंड के आए नहीं हैं, तो काफ़ी मुश्किल है यहाँ पे टीमें बनाना। फिर भी आ, हमने ये टीमें आपको दिखा रहा हूँ। Shubman Gill, Matthew Wade, Abhinav Manohar, Hardik Pandya, Vijay Shankar, David Miller, Rahul Tewatia, Rashid Khan, मोहम्मद शमी, लॉकी फर्ग्यूसन, यहाँ पे एस साई किशोर, आर श्रीनिवासन साई किशोर या फिर प्रदीप सांगवान, ये दोनों में से एक रह सकते हैं। तो इस तरह से रहेगी गुजरात टाइटंस की प्रोबेबल इलेवन। तो अब बात करते हैं लखनऊ सुपर जायंट्स की, जो काफ़ी तगड़ी टीम नज़र आ रही है, उसकी प्रोबेबल इलेवन की, तो वो कुछ इस तरह से रह सकती है। ऑफकोर्स इनकी ओपनिंग से ही ज़बरदस्त शुरुआत हो जाती है। जो लोकेश राहुल यानी के एल राहुल है, क्विंटन डिकॉक है, इविन लुइस है, मनन वोरा या फिर कृष्णप्पा गौतम में से एक कोई आ सकता है। तो ज़्यादा चांसेस तो मुझे कृष्णप्पा गौतम के लग रहे हैं क्योंकि एक ऑलराउंडर है और बैटिंग अच्छी कर सकते हैं। मनीष पांडे, कृणाल पांड्या, दीपक हुडा, रवि बिश्नोई, आवेश खान, अंकित राजपूत और डी चमीरा या फिर एंड्रू ट्राई। तो मुझे यहाँ पे एंड्रू ट्राई का ज़्यादा चांसेस लग रहा है क्योंकि ये आ, इनका काफ़ी अनुभव है, काफ़ी एक्सपीरियंस है, I P L में हैट्रिक भी ले चुके हैं। तो इस तरह से हो सकती है लखनऊ सुपर जायंट की प्रोबेबल इलेवन। अब मैं कुछ प्लेयरों के स्टैट्स आपको दिखाने वाला हूँ जिससे कि आप अपनी टीम बनाने में कामयाब हो सकते हैं, अच्छी खासी वो भी, जिसे हम हॉट पिक्स या टॉप पिक्स कहेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं शुभमन गिल की। यार लास्ट एडिशन में, मतलब पिछले साल के I P L में इन्होंने सत्रह मैचेस में चार सौ अठहत्तर रन, जी हाँ दोस्तों चार सौ अठहत्तर रन बनाए थे। साथ ही साथ इनका एवरेज था अट्ठाईस पॉइंट ग्यारह का और इनका बेस्ट स्कोर था सत्तावन रनों का। उसके बाद बात करते हैं मनीष पांडे। जी हाँ दोस्तों, मनीष पांडे काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में थे पिछले साल, लेकिन पूरी मैचेस वो खेल नहीं पाए थे। सिर्फ आठ मैचेस में उनको लिया गया था जिसमें उन्होंने दो सौ बयानवे रन बनाए थे, करीब करीब तीन सौ के करीब, और उनका एवरेज देखते ही बनता है अड़तालीस पॉइंट छियासठ का। जी हाँ दोस्तों, और इनका हाई स्कोर भी था उनहत्तर रन not out. जी हाँ, काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है दोस्तों, दोनों के दोनों बेस्ट प्लेयर है, आप इन दोनों को ज़रूर अपनी टीम में शामिल कीजिएगा। हार्दिक पांड्या का लास्ट एडिशन मतलब लास्ट I P L अच्छा नहीं गया था, लेकिन इनको हॉट पिक्स में ना रखा जाए ऐसा थोड़ा मुश्किल ही होता है दोस्तों। और हो सकता है इस बार वो दो तीन ओवर भी अपने टीम के लिए कर दे। और उनका अगर लास्ट मैच लास्ट एडिशन की बात करें तो ग्यारह मैचेस में सिर्फ एक सौ सत्ताईस रन बनाने में कामयाब रहे थे और स्ट्राइक रेट भी उनके नाम के अनुसार नहीं था। तो इसी वजह से हॉट पिक्स में मैंने फिर भी इनको रखा है क्योंकि हार्दिक पांड्या को रखना ज़रूरी है दोस्तों। उसके बाद बात करते हैं कृणाल पांड्या की। जी हाँ दोस्तों, ये भी अच्छे खासे स्पिनिंग गेंदबाजी कर सकते हैं, साथ ही साथ वो अच्छे खासी बैटिंग भी कर सकते हैं, तो इनको भी मैंने हॉट पिक्स में रखा है। इनके लास्ट सीजन के स्टैट्स मेरे पास अवेलेबल नहीं थे, लेकिन इनको सुपर जायंट्स ने आठ पॉइंट पच्चीस करोड़ में ख़रीदा है, तो मुझे लगता है इनको काफ़ी मैचेस खिलाना इनको ज़रूरी रहेगा।
आ, साथ ही साथ अगर परफॉर्मेंस नहीं करते तो इनको बाहर का रास्ता दिखाया जा सकता है। लेकिन फिलहाल बात करते हैं अगले हॉट पिक्स की, जो है रशीद करामाती खान। जी हाँ दोस्तों, करामाती खान काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाजी करते हैं, हर साल सभी बैट्समैन को परेशान करके रखते हैं, का काफ़ी कंजूसी से रन देते हैं, विकेट्स भी लेते हैं काफ़ी, तो इनको भी हम हॉट पिक्स में ज़रूर रखेंगे। अगले जो हॉट पिक्स है दोस्तों, उनके मतलब उनके कुछ रवि बिश्नोई है हमारे जो अगले हॉट पिक्स है, उन्होंने भी लास्ट एडिशन में बारह विकेट्स लिए थे और इकोनॉमी छः पॉइंट अड़तीस की, सिर्फ छः पॉइंट अड़तीस की इकोनॉमी थी और उनका बेस्ट था चौबीस रन देकर दो तीन विकेटें, काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस था उनका, तो इनको भी हम हॉट पिक्स में ज़रूर रखेंगे। अगले जो हॉट पिक्स है दोस्तों, के एल राहुल। जी हाँ दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि के एल राहुल का नाम अभी तक क्यों नहीं आया, लेकिन इनको भी बाहर रखना मुश्किल है इस लिस्ट से, तो इसीलिए मैंने इनको यहाँ पे लिया है। उन्होंने भी काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया था, थर्ड लीडिंग स्कोरर थे पिछले साल उन I P L में, I P L दो हज़ार इक्कीस में तेरह मैचेस में छः सौ छब्बीस रन उन्होंने बनाए थे, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त थे और थर्ड नंबर पर थे। अगले जो हॉट पिक्स है दोस्तों, आवेश खान। जी हाँ दोस्तों, आवेश खान में ये भी काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाजी कर की थी उन्होंने पिछले साल। उन्होंने भी अभी पूरे अपने सीज़न में दो हज़ार इक्कीस के I P L में चौबीस विकेटें लेने में कामयाब रहे थे, तो इनको भी दूर नहीं रख सकते हम हॉट पिक से। तो ये थे कुछ हॉट पिक्स जो कि लेंगे आप तो आपके अपनी खुद की एक अच्छी टीम बन जाएगी। और अब चलते हैं हम ड्रीम इलेवन के ऐप पे और मैं आपको ड्रीम इलेवन की तीन विनिंग टीम्स दिखाऊंगा, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जरूर जीत सकते हैं। तो कुछ ही समय बाकी है दोस्तों, जल्दी से जल्दी वीडियो पर आइए, देखिए और अपनी टीमें बनाइए। तो सबसे पहले देख सकते हैं हम आ चुके हैं ड्रीम इलेवन के ऐप पे। मैच को हाईलाइट करना तो ज़रूरी तो नहीं है, लेकिन फिर भी करके दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं G T versus L K N के बीच ये मैच है, इस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो क्रिएटर टीम पर क्लिक कीजिएगा, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना किसको नहीं लेना, और आखिर में कैप्टन और वाइस कैप्टन भी किसे बना सकते हैं वो भी मैं दिखाऊंगा। My team पर क्लिक कर लेते हैं। पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे कीपिंग में हमारे पास दो अच्छे बंदे हैं, उसके अलावा भी काफ़ी ऑप्शन अच्छे ऑप्शन है, लेकिन जो दो बंदे हैं के एल राहुल और क्विंटन डिकॉक, इनको बाहर रखना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है करीब करीब। तो मैं पहली टीम में इन दोनों के साथ जाने वाला हूँ। आगे ज़रूर कुछ सरप्राइजिंग चेंजेस मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों इसके अलावा भी रिद्धिमान साहा, मैथ्यू वेड, मैथ्यू वेड भी इन होने वाले हैं ऐसा लग रहा है। रिद्धिमान साहा तो मुझे लगता नहीं पहली मैच खेलेंगे, गुरबाज भी लगता नहीं पहली मैच खेलेंगे, लेकिन मैथ्यू वेड का आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, लेना है तो लीजिए और एक आध टीम में ज़रूर इनको लीजिएगा। और बैटिंग की बात करें तो मनीष पांडे को ले रहा हूँ, शुभमन गिल को ले रहा हूँ और डेविड मिलर को भी हम इस टीम में ज़रूर शामिल करेंगे। तो आगे चलते हैं ऑलराउंडर्स पर। तो ऑलराउंडर्स में मैंने हार्दिक पांड्या को ऑफकोर्स चूज़ किया है, विजय शंकर को चूज़ कर रहा हूँ और कृणाल पांड्या को भी यहाँ पे चूज़ कर रहा हूँ। तो इस तरह से तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर मैंने इस टीम में ले लिए। इसके बाद गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी में देख सकते हैं ऑफकोर्स राशिद खान को हम दूर नहीं रख सकते, मोहम्मद शमी को भी मैं इस टीम में ज़रूर शामिल करूंगा और आवेश खान की बात कर चुके हैं हम, काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा था लास्ट साल में, तो इनको भी मैं इस टीम में ज़रूर शामिल करूंगा। अब कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का थोड़ा सरप्राइजिंगली कैप्टन और वाइस कैप्टन चेंज बनाया है दोस्तों। ऑफकोर्स शुभमन गिल को कप्तान बना रहा हूँ और वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ करामाती खान यानी रशीद खान को। काफ़ी सरप्राइजिंग है लेकिन टीम काफ़ी ज़बरदस्त है दोस्तों। ऑफकोर्स आपको आ, मैं ज़रूर फिर से टीम प्रीव्यू करके दिखा देता हूँ। क्विंटन डिकॉक, के एल राहुल, इस तरह से दो कीपर है हमारे पास, क्रेडिट हमारे खत्म हो चुके हैं। इसके बाद बैटिंग की अगर बात करें तो मनीष पांडे है, डेविड मिलर है और शुभमन गिल को भी मैंने इस टीम में शामिल रखा है। अगर बात करें तो तीन ऑलराउंडर है, विजय शंकर, हार्दिक पांड्या, कृणाल पांड्या। अगर गेंदबाजी की बात करें तो मोहम्मद शमी है, आवेश खान है और रशीद खान है। तो इस तरह से टीम ज़बरदस्त बन चुकी है। मैंने सरप्राइजिंगली कैप्टन और वाइस कैप्टन थोड़ा हटके सोचा है। शुभमन गिल को कैप्टन बना रहा हूँ और वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ आप रशीद खान को। जी हाँ दोस्तों, गेंदबाजी तो ज़बरदस्त कर ही लेते हैं, साथ ही साथ बैटिंग की ज़रूरत पड़ी तो वो भी अच्छी खासी कर लेते हैं, स्ट्राइक रेट अच्छा रखते हैं, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन मैंने पहले टीम में बनाया। हाँ, आप सरप्राइज ज़रूर होंगे कि के एल राहुल को मैंने नहीं बनाया, लेकिन आगे ज़रूर देखिए दोस्तों, दो और टीमें हमारी अभी बाकी है। तो इस टीम को ऑफकोर्स आप ग्रैंड लीग के लिए लगाएंगे तो ऑफकोर्स आपको ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं, तो इसीलिए ग्रैंड लीग के लिए लगाना ज़रूरी है। स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं कर सकते, आ, लेकिन एक ग्रैंड लीग ज़रूर लगाइएगा। इस टीम को क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों, दूसरी टीम में मैं सिर्फ के एल राहुल के साथ जा रहा हूँ। क्विंटन डिकॉक को अभी फ़िलहाल मैंने ड्रॉप किया है, इसकी वजह से मेरे पास मनीष पांडे तो है ही, शुभमन गिल भी है, लेकिन डेविड मिलर के साथ साथ मैंने दीपक हुडा को इस टीम में ले लिया है। जी हाँ दोस्तों, दीपक हुडा को भी मेरे ख्याल से प्लेइंग इलेवन में जगह मिलने ही वाली है, तो आप ज़रूर इनको भी अपने टीम में शामिल कीजिएगा। ये भी काफ़ी जल्दी बैटिंग पिछले साल आई थी इनको, तो जल्दी जल्दी मतलब बुला लिया था इनको पंजाब ने, तो अच्छे कुछ इनिंग्स खेली थी, तो इनको भी लेना एक जगह पे कम से कम ज़रूरी है। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो ऑफकोर्स फिर से हार्दिक पांड्या लिया है, राहुल तेवतिया को पिछले टीम में नहीं ले पाया था, विजय शंकर को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। गेंदबाजी की बात करें तो रशीद खान है, इस बार मोहम्मद शमी को ड्रॉप कर दिया मैंने, एंड्रू टॉय को ले रहा हूँ और उसके बाद रवि बिश्नोई को पिछले टीम में नहीं ले पाया था तो उनको भी मैं ज़रूर लूँगा। आप चाहे तो किसी किसी की जगह पे आप लॉकी फर्ग्यूसन को भी ट्राई कर सकते हैं। अभी कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं।
तो इस टीम का जैसे कि आपको इंतज़ार ही होगा कि के एल राहुल को मैं कब कब कप्तान बनाऊंगा, उनको बना चुका हूं अब कप्तान, और वाइस कप्तान बना चुका हूं मनीष पांडे। जी हाँ दोस्तों, दोनों के दोनों बेस्ट बैट्समैन हैं, तो आप ज़रूर इन दोनों के साथ जा सकते हैं एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन। फिर से टीम प्रीव्यू करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं राहुल के एल राहुल को यहाँ पे मैंने कीपिंग में लिया है, इसके अलावा किसी और को नहीं ले रहा हूँ। बैटिंग की बात करें तो चार बल्लेबाज हो चुके हैं, मनीष पांडे, डेविड मिलर, दीपक हुडा और शुभमन गिल। गेंद अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो विजय शंकर, राहुल तेवतिया और हार्दिक पांड्या, इस तरह से तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर्स मैंने ले लिए। अगर बात करें गेंदबाजी की तो अंडर टॉय को लिया है, रशीद खान को लिया है और रवि बिश्नोई को यहाँ पे शामिल कर लिया है। तो कुल मिला के देख सकते हैं दोस्तों, ये भी टीम काफ़ी खतरनाक बन चुकी है और इस टीम को भी आप ग्रैंड लीग से दूर नहीं रख सकेंगे। जी हाँ दोस्तों, ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना ज़रूरी रहेगा इस टीम को। स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिए मत कीजिए कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कीजिएगा। उसके बाद अगर आप स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना चाहें तो ज़रूर कर सकते हैं। इस टीम के कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो ऑफकोर्स मैंने आपको स्टैट्स में दिखा दिया था, एक नहीं सिर्फ आठ मैचेस में, माफ़ कीजिएगा पहले के एल राहुल की बात कर लेते हैं, तेरह मैचेस में छः सौ छब्बीस रन लास्ट एडिशन में, और फॉर्म भी काफ़ी ज़बरदस्त चल रहा है। इनको कैप्टन तो बनाना ज़रूरी है, बनता है दोस्तों। साथ ही साथ Manish Pandey last match edition में आठ मैचेस में दो सौ बयानवे रन और अड़तालीस से ज़्यादा का एवरेज, इनको कैसे हम दूर रख सकते हैं? एज अ वाइस कैप्टन या कैप्टन आप ज़रूर बना सकते हैं। आपको चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, मनीष पांडे को कैप्टन और के एल राहुल को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, लेकिन मैं अभी फ़िलहाल इसी तरह से रखूँगा। और अगर आप ज़्यादा टीमें लगाते हैं ग्रैंड लीग में तो आप कहीं ना कहीं मनीष पांडे को भी कैप्टन बनाइएगा। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तीसरी और आखिरी टीम में और एक सरप्राइज ले रहा हूँ मैं। यहाँ पे राहुल को मैंने ड्रॉप किया है, क्विंटन डिकॉक को मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। हाँ, थोड़ा रिस्की है, लेकिन दोस्तों हो सकता है अगर राहुल फेल हो जाए तो हमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला, क्योंकि छियासी परसेंट नहीं करीब करीब सत्तासी परसेंट लोगों ने इनको लिया है और काफ़ी लोगों ने कप्तान भी बनाया है। इसके अलावा मैं मनीष पांडे के साथ जा रहा हूँ, शुभमन गिल के साथ जा रहा हूँ, डेविड मिलर, दीपक हुडा और यहाँ पे ए मनोहर को मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। इनके भी काफ़ी चांसेस लग रहे हैं खेलने के, तो ज़रूर एक आ, एक सरप्राइजिंग प्लेयर आप अपने टीम में ज़रूर रखिएगा। बैटिंग की बात करें तो उसके बाद अब चलते हैं ऑलराउंडर्स पर, तो इस बार मैंने हार्दिक पांड्या को भी ड्रॉप कर दिया, राहुल तेवतिया और कृणाल पांड्या के साथ ही मैं जाने वाला हूँ, क्योंकि गेंदबाजी यहाँ पे ज़्यादा चलने के चांसेस है, खास करके स्पिनिंग, तो मुझे लगता है ये दोनों ज़्यादा बेटर रहने वाले हैं और हमें अच्छे खासे पॉइंट देने वाले, तो इसीलिए इस तरह से किया है मैंने। गेंदबाजी की बात कर ले तो राशिद खान को मैं कहीं भी नहीं छोड़ने वाला, मोहम्मद शमी को फिर से ले लिया है और एंड्रू ट्रॉय को भी यहाँ पे शामिल कर रहा हूँ। आप चाहे तो यहाँ पे कुछ चेंजेस करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है ये टीम ज़्यादा खतरनाक बनने वाली है। कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो ऑफकोर्स क्विंटन डिकॉक को हम कप्तान बनाने वाले हैं और डेविड मिलर के साथ जाने आए वाले हैं एज अ वाइस कैप्टन। दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों, ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। इसके बाद टीम प्रीव्यू करते हैं। थोड़ा मुश्किल लेकिन एक सरप्राइजिंग फैसला मैंने ऑलरेडी ले लिया था, जैसे कि आपको पहले ही बता चुका हूँ कि के एल राहुल को मैंने इस टीम से ड्रॉप किया है। दोनों टीमों में पिछले लिया था, अब मैं इनको ड्रॉप कर रहा हूँ। डिकॉक को मैंने इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। बैटिंग की बात करें तो मनीष पांडे, डेविड मिलर, दीपक हुडा, शुभमन गिल और इनके साथ ए मनोहर को भी मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। अगर आप नहीं चाहते कि के एल राहुल को ड्रॉप करना तो ए मनोहर की जगह पे, कृणाल पांड्या की जगह पे के आप उनको वापस भी ले सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है थोड़ा सरप्राइजिंग या फिर थोड़ा रिस्क लेना बनता है। अगर बात करें ऑलराउंडर्स राहुल तेवतिया और कृणाल पांड्या है, तो वही हमारे पास गेंदबाजी में मोहम्मद शमी, एंड्रू टाई और रशीद खान है। तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी कड़क और काफ़ी धमाकेदार बनी है अगर के एल राहुल का भूल जाए तो। लेकिन दोस्तों काफ़ी ज़बरदस्त टीम है, ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए बेस्ट है, तो आप दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। ग्रैंड लीग के लिए भी ज़्यादा बेटर रह सकती है और स्मॉल लीग के लिए भी ज़्यादा बेटर रह सकती है। तो इस टीम को मैं नहीं कहूँगा आपको कौन सी टीम लीग के लिए ज़्यादा प्रेफर करना है, आप अपने हिसाब से इस टीम को यूज़ कीजिएगा। इस टीम को भी काफ़ी बढ़िया है, तो ज़रूर ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करने चाहिए तो आप ज़रूर चेंजेस कर सकते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन अगर आपको लगता है सही नहीं है तो वो भी आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो ठीक है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, तो पर ज़्यादा चेंजेस करना है तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है, तो इसीलिए कह रहा हूँ कि ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। तो एक बात और बताना चाहूँगा दोस्तों, टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, एक फाइनल टीम मैं आपको वहाँ पे टेलीग्राम पे ज़रूर दूंगा, तो उसके लिए उस टेलीग्राम को भी ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए ता, ताकि आपको एक और अच्छी टीम मैं दे सकूँ ग्रैंड लीग के लिए। साथ ही साथ ये तीनों टीमें और मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय।